हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। तो फ्रेंड्स, आज हम सीखेंगे ब्लाउज़ के बैक पार्ट पर बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन। तो चलिए फ्रेंड, इसे बनाना शुरू करते हैं। तो देखिए, मैंने अपने मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग अस्तर पर बैक पार्ट की कटिंग कर लिया है और सेम मेज़रमेंट का ही मेन फैब्रिक भी कट कर लिया है। तो चलिए फ्रेंड, अब हम इसका मेज़रमेंट देख लेते हैं। अब आपके ब्लाउज की जितनी भी लेंथ होगी उसमें आप एक इंच सिलाई मार्जिन ऐड कर दीजिए। शोल्डर मैंने रखी है साढ़े पाँच इंच और आर्म होल रखी है छः इंच। इसे मैं छत्तीस इंच चेस्ट साइज़ के अकॉर्डिंग तैयार करूँगी। तो छत्तीस का हम यहाँ पर चौथा हिस्सा लेंगे नौ इंच और डेढ़ इंच सिलाई मार्जिन ऐड कर लेंगे। कमर की फिटिंग है तीस इंच, तो तीस का हम चौथा हिस्सा लेंगे साढ़े सात इंच, एक इंच टक्स के लिए रहेगा और यहाँ भी हम डेढ़ इंच सिलाई मार्जिन ऐड कर लेंगे। तो इस तरीके से आपको बैक पार्ट की कटिंग कर लेना है। अब हम डिज़ाइन बनाने के लिए नेक की मार्किंग करेंगे। तो नेक की चौड़ाई मैंने रखी है ढाई इंच और लंबाई रखी है मैंने साढ़े दस इंच। तो इस तरीके से मार्क कर लेंगे और इस पर बराबर लाइन ड्रॉ कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। अब हल्का सा राउंड में घुमाते हुए यहाँ मटके का शेप दे देंगे। ये देखिए इस तरीके से, और इसे अच्छे से गहरा कर लेंगे। अब इसी मार्किंग से हम डेढ़ डेढ़ इंच के गैप पर मार्क करते जाएंगे पूरे राउंड में। यहाँ भी हम डेढ़ इंच मार्क कर लेंगे नीचे के साइड और अच्छे से इसे गहरा कर लेंगे। ये देखिए इस मार्किंग को गहरा कर लेंगे और यहाँ कॉर्नर में राउंड शेप देते हुए मार्क कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। तो यहाँ तक मार्किंग करने के बाद अब हम पेस्टिंग पेपर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से इसे मैंने एक बार फोल्ड कर लिया है बीच से। तो इसकी हमें लंबाई कितनी रखनी है, ये देखिए जितनी हमारी ब्लाउज़ की लंबाई होगी उतनी हमें लेना है और चौड़ाई में लेना है साढ़े पाँच इंच। तो इस तरीके से सेंटर पर हमने दोनों साइड कट लगा लिया है पेपर के। उसी सेंटर से हमें बराबर इसे सेट कर देना है और पिन से अटैच कर देना है। ये देखिए, और जो हमारी मार्किंग नज़र आ रही है अस्तर पर, उसे हमें पेपर पर भी गहरा कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से। दूसरे लाइन को भी हम इसी तरीके से गहरा कर लेंगे। ये देखिए, और पिन को निकाल लेंगे। सेंटर से हमें इसे फोल्ड कर लेना है और ये जो हमने सेकेंड वाली मार्किंग करी है उस पर पूरा कट लगा लेना है। ये देखिए इस तरीके से पेपर को पलट करके सेंटर वाली मार्किंग को हमें गहरा कर लेना है दूसरे साइड भी। ये देखिए इस तरीके से। अब हम इसे ओपन करेंगे और कपड़े पर अच्छे से प्रेस करके चिपका लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, मैंने कंट्रास्ट में कपड़ा लिया है, उस पर मैंने इसे अच्छे से चिपका लिया है प्रेस करके और इसके साइड से हाफ इंच कपड़ा एक्स्ट्रा रखा है। अब हम मेन फैब्रिक लेंगे और इसके ऊपर हम अस्तर के कपड़े को अच्छे से बिछा करके बराबर सेट कर देंगे। ये देखिए इस तरीके से।
बराबर सेट करने के बाद पूरे किनारे पर सिलाई चलाते हुए अस्तर और मेन फैब्रिक को अटैच कर लेंगे। आधा इंच मार्जिन रखते हुए। ये देखिए तो इस तरीके से हमने इसे कंप्लीट कर लिया है। अब जितनी भी हमारी एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हम अस्तर के बराबर कट कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, एक्स्ट्रा फैब्रिक मैंने कट कर लिया है। अब हम इसे सेंटर से फोल्ड कर लेंगे और दोनों साइड इसके सेंटर पर कट लगा लेंगे। ये देखिए, फिर से इसे ओपन कर लेंगे। अब हमने जो पेपर पर डिज़ाइन तैयार किया है उसको लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, साइड में जो हमने मार्जिन रखा था उस पर हमने सिलाई चला लिया है। अब सेंटर से सेंटर मिलाते हुए इसे हम अच्छे से सेट कर देंगे बराबर। ये देखिए, और इसे पिन से अटैच कर देंगे। ध्यान रखिएगा फ्रेंड, इस डिज़ाइन को हमें ब्लाउज के उल्टे साइड से अटैच करना है, यानी अस्तर के साइड अटैच करना है। तो यहाँ तक पिन से अटैच करने के बाद सेंटर पर जो हमारी गले की मार्किंग है उस पर हम सिलाई चला लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से सिलाई चलाते हुए इसे हम कंप्लीट कर लेंगे। अब एक पैर का मार्जिन रखते हुए हम सेंटर का एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर लेंगे और पूरे राउंड पर छोटी-छोटी कट लगा लेंगे ताकि यह अच्छे से पलट जाए। अब हम ब्लाउज़ को सीधा कर लेंगे और इसे सीधे साइड ले आएंगे। ये देखिए, इस तरीके से अच्छे से सीधे साइड लाने के बाद इस पर हम प्रेस चला लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, प्रेस मैंने इस पर अच्छे से चला लिया है। अब हम यहाँ पर लेस लगाएंगे, तो आप अपने पसंद के हिसाब से कोई सा भी यहाँ डिज़ाइनर लेस लगा सकते हैं। तो इस तरीके से लेस को हम पट्टी के अंदर डालते जाएंगे और इसके किनारे पर सिलाई चलाते जाएंगे। ये देखिए, बराबर हमें यहाँ पर लेस को अंदर की ओर डालना है, कहीं पर कम कहीं पर ज़्यादा नहीं होना चाहिए। ये देखिए, इस तरीके से यहाँ तक कंप्लीट करने के बाद लेस की हम कटिंग कर लेंगे और कपड़े को घुमा करके दूसरे साइड भी लेस अटैच कर लेंगे। ये देखिए, यहाँ भी हम बराबर सिलाई चलाते जाएंगे। तो इस तरीके से हमने पूरे राउंड में लेस अटैच कर लिया है। अब बराबर हम इस तरीके से लेस और धागे की कटिंग कर लेंगे। इसे फिर से सेंटर से एक बार फोल्ड कर लेंगे। अब यहाँ से पौने पाँच इंच की दूरी पर हम मार्क कर लेंगे। यह मार्क हमारी टक्स के लिए होगी। अब यहीं से आधा इंच ऊपर हम कपड़े की कटिंग कर लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से। और कपड़े को इस तरीके से फोल्ड करते हुए आधा इंच अंदर की ओर दबाएंगे और अच्छे से स्टार्टिंग में लॉक लगा लेंगे। ऊपर की ओर हम चार इंच पर मार्क कर लेंगे और इस पर मिलाते हुए सिलाई चला लेंगे। ये देखिए, अच्छे से लॉक लगा लेंगे यहाँ भी और धागे की कटिंग कर लेंगे। तो सेम इसी तरीके से दूसरे साइड के टक्स को भी हम रेडी कर लेंगे। अब हम इसके किनारे पर पट्टी अटैच करेंगे। तो पट्टी की चौड़ाई मैंने रखी है दो इंच, इसे हम किनारे से अटैच कर लेंगे।
और छोटी छोटी कट लगा लेंगे। पलट करके इसके ऊपर एक टॉप स्टिच लगा लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। अब कपड़े को उल्टा करके इसे दो बार फोल्ड कर लेंगे और फाइनल इस पर सिलाई चला लेंगे। यह सिलाई हमारी कच्ची सिलाई होगी, इसे हम बाद में तुरपाई करके निकाल लेंगे। तो ये देखिए यहाँ तक हमने इसे कंप्लीट कर लिया है। अब एक्स्ट्रा कपड़ा कट करने के बाद इस पर हम तुरपाई लगा लेंगे और तुरपाई करके कच्ची सिलाई भी निकाल लेंगे। अब हम गले पर पाइपिंग लगा लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, डेढ़ इंच चौड़ा मैंने उरेब में पट्टी कट किया है, उसे हम सीधे साइड से इस तरीके से अटैच कर लेंगे। बिल्कुल किनारे से हमें इसे अटैच करना है। जितनी किनारे से आप इस पर सिलाई चला लेंगे उतनी ही पतली आपकी पाइपिंग बनेगी। तो कपड़े की खिंचाई हमें बिल्कुल भी नहीं करना है, आराम से इसे अटैच करते जाना है। ये देखिए इस तरीके से। अब हम इसे सीधा कर लेंगे। तो सीधा करने के बाद इसे हम दो बार फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से दो बार हमने इसे फोल्ड कर लिया है। अब पाइपिंग के बिल्कुल किनारे से सिलाई चलाते हुए इसे हम कंप्लीट कर लेंगे। तो यहाँ भी आप ध्यान रखिएगा फ्रेंड, सिलाई हमें पाइपिंग के ऊपर नहीं चलाना है, बिल्कुल किनारे से सिलाई चलाना है। तो इस तरीके से हमने पूरे में पाइपिंग लगा करके तैयार कर लिया है। अब हम यहाँ पर सुंदर सा लटकन लगा लेंगे। ये देखिए इस तरीके से मैंने यहाँ पर बहुत ही प्यारा सा लटकन तैयार किया है। अगर आप इस लटकन का फुल ट्यूटोरियल वीडियो देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के अगले दिन मैं इसे भी अपलोड कर दूँगी इसी चैनल पर। तो फ्रेंड्स, आज का हमारा यह प्यारा सा डिज़ाइन आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।